साइबर ठगी के मामले में बिहार देश के टॉप टेन राज्यों में शामिल हो गया है। भागलपुर में भी लोग साइबर ठगी के शिकार हो रहे हैं। पिछले एक महीने में एक दर्जन से अधिक लोग साइबर ठगी के शिकार हुए हैं। भागलपुर में साइबर ठगी को रोकने के लिए साइबर थाना भागलपुर का गठन किया गया, जहां साइबर थाने में साइबर सेल की टीम दिन रात साइबर ठगों पर शिकंजा कसने में जुटी हुई है। कई मामलों में साइबर सेल की टीम को सफलता भी हाथ लगी है। सुनिए साइबर ठगी से बचने को लेकर क्या उपाय बता रहे हैं भागलपुर के साइबर थाना प्रभारी डीएसपी रोशन कुमार।
देखिए भागलपुर साइबर थाने द्वारा लगातार साइबर ठगों ठगी को रोकने के लिए प्रयास किया जा रहा है। सबसे पहले तीन तरीका से हम लोग के पास कंप्लेंट्स आते हैं। एक तो डायरेक्ट लोग कंप्लेन लेके आते हैं, सेकंड एनसीआरबी पोर्टल के माध्यम से और 1930 पे जो कॉल्स जाते हैं तो वहाँ से केसेस हमको मिलते हैं, तो इस पे हम लोग सनाह करते हैं या उस पर्टिकुलर व्यक्ति से बात करते हैं और किस प्रकार के साइबर की ठगी हुई है उनसे बात करने के बाद जांच जांच उपरांत हम लोग एफ I R launch करके आगे प्रोसीड करते हैं।
अभी तक की कोई सफलता सर?
अभी हाल ही में एक भागलपुर साइबर थाने का केस है तैंतीस तेईस, जिसमें लगभग साढ़े चार लाख रुपए के साइबर फ्रॉड हुआ था। इसमें कुछ पैसे होल्ड भी थे और इसमें सफलता लगी है। हाँ, तीन व्यक्ति की गिरफ्तारी हुई है और चार मोबाइल जब्त किया गया।
क्या अपील रहेगी सर लोगों से?
लोगों से अपील यही रहेगी कि डर और लालच से बच के रहें, किसी भी प्रकार के अनजान वीडियो कॉल्स को रिसीव न करें, कोई भी जो एप्लीकेशंस हैं उसको इंस्टॉल न करें, अनजान एप्लीकेशंस को, और ओ टी पीज वगैरह शेयर न करें।
अपनी पारिवारिक समस्या से परेशान होकर एक महिला अपने आप को मारने के इरादे से घर से निकली और भटकते हुए भागलपुर जा पहुंची। बताया जा रहा है कि अररिया जिले के भरगामा के रहने वाली आशा कार्यकर्ता पूनम देवी अपने घर से निकलकर सुबह 11 बजे भागलपुर के समाहरणालय गेट पर पहुंची और अचानक से बेहोश होकर गिर गई। वहां मौजूद पत्रकारों की महिला पर नजर पड़ी तो कलम के सिपाहियों ने सुध ली। सबसे पहले होश में लाए और उसके बाद उसे खाना खिलाया। इस दौरान महिला की अचानक तबीयत बिगड़ने लगी तो पत्रकारों ने शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अजय सिंह को इसकी सूचना दी। जैसे ही डॉक्टर को घटना के बारे में जानकारी मिली तो तुरंत ही समाहरणालय गेट पहुंचे और महिला को लेकर स्वयं इलाज के लिए क्लिनिक ले गए। इसके बाद उपचार किया। पत्रकारों ने घटना की सूचना महिला के परिजनों को दी। इसके बाद अररिया से महिला के पिता, भाई, छोटा बेटा और बेटी पहुंची। जब परिवार के लोग पहुंचे तो महिला ने भागने की कोशिश की और यह कहने लगी, मुझे वृद्धाश्रम जाना है। जब महिला के पिता ने काफी समझाया तब जाकर महिला साथ जाने को राजी हुई। यह बात सामने आ रही है कि महिला का जेवर उसके ससुर ने अपने पास रख लिया है और जमीन का भी बंटवारा नहीं किया गया, जिसके कारण वह परेशान थी। महिला के छोटे पुत्र ने कहा कि दादा जमीन का हिस्सा नहीं देते हैं। उन्होंने कहा कि मेरे पिता और बड़े भाई पिता दादा का ही समर्थन करते हैं। महिला की बेटी जीविका में काम करती है। महिला के परिजन जब डॉक्टर अजय सिंह के यहाँ पहुंचे तो पूनम देवी को देख काफी खुश हुए और पत्रकारों तथा डॉक्टर के काम की जमकर सराहना की।
एक आदमी मिला वहाँ बोला कि आप चले जाइए वृद्धाश्रम। वो हमको एक ठो नंबर दिया, ऑफिस भेजवा दिया। ऑफिस में दो घंटा रख के बोला नहीं जाइए एसडीओ ऑफिस, यहाँ नहीं है। जैसे निकले गेट पर हम सोचे कि अब जा रहे हैं गंगा लाभ हो जाएंगे। तो वहाँ ही मीडिया सब जो है ये मिला हमको, वहाँ बैठाया, क्या बात है माता जी बोलिए। तो हम बोले कि ऐसा ऐसा मामला है, घर में भी नहीं सुन रहा है, बेटा को कहते हैं और बेटी सबको कहते हैं हिस्सा बखरा के बारे में कब तक हम खिला पाएंगे, अब मेरा खिलाने का उम्र नहीं है, कोई नहीं सुन रहा, इसीलिए हम आक्रोश से निकल गए। एक आज छः महीना से बोल रहे हैं बेटा को जाइए दादाजी से ज़मीन मांगिए और मेरा जेवर है मांगिए।
डॉक्टर साहब अलो वहाँ पर जहाँ पर हम्म।
हाँ, तब वहाँ जो गए तभी से हमको उठाया, थोड़ा पानी दिया, नाश्ता ला के दिया, चाय दिया।
हम्म। हम्म।
तब डॉक्टर साहब को फ़ोन किया, ये अजय सर को।
हम्म। हम्म।
यहाँ से सर अपने से गया, तब गाड़ी पे बैठा के हमको यहाँ अपने ये क्लिनिक पर लाया, खाना उना खिलाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तब मेरा घर पे हमको पता नहीं है, मेरा घर पे सर ही फ़ोन कर दिया।
हम्म।
फ़ोन करके तब वहाँ से मेरा बेटा को बेटी को बुलाया और पापा आया, भाई आया लेने।
तो घरे न जमे बा
सुलह कराए।
जी
वृद्धाश्रम जमे
नहीं, अब सर अब सर भेज रहा है घर, वहाँ बेटा से फ़ोन बात किया।
खुश है न तो
हाँ, खुश है।
डॉक्टर साहब की बोल मैं आशीर्वाद देमे ना?
हाँ, सर का तब तो बड़े है सर को हम आशीर्वाद इसका अच्छा है, सर बहुत भलाई किया।
लेकिन वो सब तो डॉक्टर साहब का थैंकफुल हैं, हम तो उनसे छोटे हैं, लेकिन life time whole life doctor साहब का जितना मतलब शुक्रिया करेंगे लेकिन बहुत कम है। लेकिन हम पहले देखते थे बड़ा बड़ा शहर में संस्था, आज का आज तक सोशल मीडिया पर सिर्फ देखते आए हैं, लेकिन हम लोग बिहार से हैं, लेकिन बिहार में आज तक मतलब इतना एज तो उतना ज़्यादा है नहीं, थर्टी ईयर्स मतलब तीस साल का है, लेकिन आज पहली बार हम अपने एज में बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं।
कितना खुश हैं आज आप अपनी बहन को लेकर जा रहे हैं, कितना खुश?
इस संस्था को अगर हम चाहते हैं कि ये संस्था हम लोग के क्षेत्र में आए, अररिया डिस्ट्रिक्ट, हम अपना होल लाइफ इस संस्था को अपने नाम कर देंगे।
आज एक महिला के लिए हमें फ़ोन आया कि डीएम ऑफिस के पास एक महिला है जो बेहोश हो रही है और वो अररिया से डूबने के लिए आई है, गंगा में आत्महत्या करने की नीयत से आई है। सो हमें बुलाया गया, चूँकि हमारी संस्था डूबने से भी बचाती है और दुर्घटना में भी लोगों को मदद करती है। हम गए, वहाँ पर बात को समझा।
इनको अपना हिस्सा नहीं मिल रहा था अपने परिवार से, अपने गोतिया से, जो इनको मिलना चाहिए। और ये महिला घर की हेड है और इनको सारे अपने दो बेटी का, बेटा का ये सब फिक्र है कि इसको कैसे पढ़ाएंगे और कैसे इनकी शादी करेंगे। तो इनको नहीं मिलने से लगातार बात कर रही थी, लेकिन इनको बेटा लोग भी सपोर्ट नहीं कर रहा था और गांव के लोग भी सपोर्ट ठीक से नहीं कर रहे थे। तो इसीलिए ये ब- इनका मेंटल डिस्टर्बेंस हुआ और ये सोचेंगे कि हम जब कुछ कर ही नहीं पाएंगे परिवार का भला तो हम रह के क्या करेंगे। और ये डूबने की नीयत से आई तो हम अपने क्लिनिक में घर में लाए और इनको हमने बैठाया। और इस बीच फ़ोन गया उनको परिवार को, लेकिन परिवार के लोग त्वरित गति से जैसे ही पता चला वो लोग आए, जबकि दो दिन से लापता थी। तो अ, अभी बात हुई और उनके बेटे सबसे भी बात हुई, सभी लोग सौहार्द वातावरण में इनको ले जा रहे हैं और ये वादा कर रहे हैं कि जो भी मामला है परिवार का उसको सुलझा लिया जाएगा और फिर ऐसी गलती जो हम लोग किए थे वो नहीं करेंगे।
भागलपुर के नगर विधायक अजीत शर्मा ने आज वार्ड नंबर 22 के एस के तरफदार रोड आदमपुर में यूको बैंक के समीप अपनी अनुशंसा पर मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना के अंतर्गत एक लाख इक्यानवे हजार दो सौ रुपए से डॉक्टर एस एन तिवारी के घर से अरविंद सिंह के घर तक सड़क का उद्घाटन किया। इस मौके पर माननीय विधायक ने कहा कि मैंने अपनी योजना के शत प्रतिशत राशि भागलपुर की जनता की सुविधा के लिए समर्पित कर दी है। मेरी यह कोशिश है कि भागलपुर की जनता को सड़क, नाली, पेयजल जैसी मूलभूत समस्याओं से निदान मिल सके। स्थानीय निवासियों ने माननीय विधायक के प्रति इस सड़क निर्माण के लिए आभार व्यक्त करते हुए धन्यवाद ज्ञापित किया। इस कार्यक्रम के अवसर पर Arvind Kumar Singh, doctor S N Tiwari, Vinay Kumar Yadav, Ranjeet Kumar, Avinash Sharma इत्यादि सहित दर्जनों लोग उपस्थित थे।
ये सड़क का उद्घाटन करने आए थे आदमपुर मोहल्ले में, क्योंकि यहाँ बहुत ही जर्जर हालत था। तो हमारा तो काम है कि जनता जो हमको आवेदन देती है कि सड़क नाला बना के लिए वह बनाते हैं, लेकिन उसका उद्घाटन भी करना पड़ता है। उसी उसी संदर्भ में उद्घाटन करने आया था और आग्रह करेंगे जो लोग इस पर चले बढ़िया से रखे देखें और ठीक ढंग से रख के आगे बढ़ाने का काम करें।
कितना का योजना था सर ये?
योजना होगा दो लाख के आसपास का।
भागलपुर जिला एथलेटिक्स एसोसिएशन के 25वें वर्षगांठ पर दो दिवसीय एथलेटिक्स मीट का आयोजन भागलपुर सैंडिस कंपाउंड में 24 और 25 दिसंबर को रखा गया है, जिनके लिए 15 दिसंबर से 20 दिसंबर तक खिलाड़ियों के लिए रजिस्ट्रेशन करने की डेट निश्चित की गई है, जिसमें 14 वर्ग आयु के खिलाड़ी, 16 वर्ग आयु के खिलाड़ी और 18 वर्ग आयु से ऊपर के खिलाड़ी अपना अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वहीं भागलपुर एथलेटिक्स एसोसिएशन के खिलाड़ियों ने अपने जिले के लिए बत्तीस मेडल लाए, जिन्हें पुरस्कृत भी किया जाएगा। साथ ही इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है खिलाड़ियों को उनके मुकाम तक पहुंचाना। वहीं एथलेटिक्स एसोसिएशन के अध्यक्ष नसर आलम ने कहा कि यह कार्यक्रम विगत कई वर्षों से चला आ रहा है, जिसमें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी खिलाड़ियों के बारे में काफी योजनाएं बनाई हैं। नीतीश कुमार का साफ तौर पर कहना है कि मेडल लो और नौकरी पाओ। इस उद्देश्य से खिलाड़ी भी मेहनत कर रहे हैं और मेडल प्राप्त कर रहे हैं। गौरतलब हो कि इस एथलेटिक्स एसोसिएशन में जो जिला स्तर पर अच्छा प्रदर्शन करते हैं, उन्हें सीधे राष्ट्रीय स्तर पर खेलने का मौका मिलता है।
एथलीट एसोसिएशन की ओर से यह पच्चीसवां वर्ष जिला का मीट होगा, एनुअल मीट होगा, जिसमें कि संडिस कंपाउंड और ये जिला कार्यालय दोनों जगह पंद्रह तारीख से रजिस्ट्रेशन कराने का बच्चे बच्चियों का समय निर्धारित किया गया है और 24 और 25 तारीख दो दिन ये इवेंट चलेंगे, जिसमें कि सारे बच्चे बच्चियां 14, 16 और एबव उम्र के इसमें शामिल होंगे। मैं जिला एथलीट एसोसिएशन के अध्यक्ष जी को विशेष रूप से बधाई और शुभकामना देता हूं कि पिछले 16 वर्षों से इस संस्थान को ये चला रहे हैं, इनके अध्यक्षता में चल रहा है और इनके जो संस्था के सचिव नसर साहब और पूरी टीम, उपाध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष, पूरी टीम का जो सहयोग इनको है और पूरी टीम एक संगठन के तरह एक यूनिटी के साथ इस काम को, इस दायित्व को निभा रहे हैं, तो पूरी टीम को इनकी बधाई और शुभकामना देता हूं। क्योंकि हमारे सरकार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने भी घोषणा कर दिया है कि जो बच्चे मेडल लेके आएंगे सीधे नौकरी पाएंगे। तो इसमें जो इन लोगों का भी ये सफल प्रयास है या सहयोग एक तरह से कहिए कि जिला एथलीट एसोसिएशन का, ये भी बच्चे बच्चियों को सुदूर गांव से, इलाके से, गरीब के बच्चे बच्चियों को इस तरह एथलीट करा के, कंप्लीट करा के आगे बढ़ाने का जो काम कर रहे हैं, इसके लिए लोग बधाई के पात्र हैं। और जैसा कि नसर साहब ने बताया कि यही एक ऐसा गेम है जिसमें आप सीधे डिस्ट्रिक्ट खेल के नेशनल खेलते हैं, उसमें स्टेट के माध्यम से जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि पिछले वर्ष जो राज्य स्तरीय इवेंट हुआ उसमें जो 32 मेडल भागलपुर ज़िले ने लाया है, उसका क्रेडिट जिला एथलीट एसोसिएशन के अध्यक्ष को और पूरे टीम को जाता है। इसके लिए भी पूरे टीम को बधाई और शुभकामना देता हूँ।